हेलो फ्रेंड कैसे हूँ मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे तो एक और कंपेरिजन वीडियो में आप लोगों का स्वागत है फाइनली मोटरोला कंपनी ने अपना एक और नया स्मार्टफोन मोटो जी 62 5G को लॉंच कर दिया वहीं दूसरी तरह मोटो का ही पॉपलर स्मार्टफोन मोटो का G71 5G अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी एक स्मार्टफोन को लेने का सोच रहे हों कंप्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है तो आज के एक कंपेरिजन वीडियो को आप लोगों को पूरा जरू देखके जाना चाहिए तो बिना देरी करें चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं दोने स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जा तो मोटो के G625G को वाले वेरियंट को बाई कर सकते हैं दोने स्मार्टफोन में 2000 उपीज का डिफरेंट देखने को मिल जा दोने स्मार्ट फोन के अगर performance की बात करी जाए जो कि ये की स्मार्ट फोन के लिए इसका प्रोसेसर काफी important पार्ट होता है इन दोने स्मार्ट फोन के price में 2000 पीच का difference देखने के मिल जाता है पर performance के मामले में ये दोने स्मार्ट फोन बेकुल एक जैसे ही कोकि Moto के G62 5G में भी Qualcomm Snapdragon 695 का एक powerful 5G gaming processor देखने को मिल जाता है दोने smartphone के अगर display segment की बात करी जाए तो Moto का G71 5G काफी ज़्यादा आगे निकल जाता है क्योंकि Moto के G71 5G का जो price है वो 2000 रुपीस कम है उसके बाद भी आप लोगों को 6.4 inch की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है डिस्प्ले की अच्छी smoothness के लिए 60Hz refresh rate का support देखने को मिल जाता है वहीं दूसरी तरह Moto की G62 5G का price 2000 रुपीस जादा है उसके बाद भी आप लोगों को 6.5 inch की full HD plus IPS display देखने को मिल जाती है और display की अच्छी smoothness के लिए 120Hz refresh rate का support देखने को मिल जाता है तो अगर आप लोग भी एक अच्छी display वाला smartphone लेने के लिए सोच रहे हैं तो आप लोगों को Moto के G71 5G की तरब जाना चाहिए smartphone के अगर camera segment की बात करी जाए तो price में 2000 रुपीस का different देखने को मिल जाता है पर camera के मामले में ये दोने smartphone बिलकुल एक जैसे हैं लोगों के Moto के G62 5G में भी back में triple rear camera setup देखने को मिल जाती है 50 Megapixel का main primary camera मिलता है बाकी के दो camera 8 Plus 2 Megapixel के मिल जाती है with LED flash light के साथ वह इस selfie के लिए 16 Megapixel का selfie camera देखने को मिल जाता है पर Moto के G62 5G से आप लोग 4K video record नहीं कर सकते हैं दूसरी तरह Moto के G71 5G का price 2,000 रुपी स्का में उसके बाद भी आप लोगों को back में triple rear camera setup देखने को मिल जाती है 50 Megapixel का main primary camera मिलता है बाकी के दो camera 8 Plus 2 Megapixel के मिल जाती है with LED flash light के साथ पर Moto के G71 5G के पास एक advantage है आप लोग phone के back camera से 4K video असानी से record कर सकते है selfie camera का अगर बात करी जाए तो 16 Megapixel का selfie camera देखने के मिल जाए smartphone के अगर battery segment के बात करी जाते है तो एक बार फिर से Moto का G71 5G कम price में भी काफी ज्यादा better हो जाता है क्योंकि Moto के G71 5G में 5000 mAh की एक बड़ी battery मिल जाती है 33W के fast charging के साथ USB tap support का support देखने को मिल जाता है वही Moto के G62 5G में भी 5000 mAh की एक बड़ी battery मिल जाती पर आप लोगों कि 20W का इक turbo fast charging का support देखने के मिल जाता है तो इस साब से Moto का G71 5G कम price में भी ज्यादा ज्यादा faster charging के साथ security feature के लिए side mountain finger pin sensor देखने को मिल जाता है कि दोनों में से कौन सा smartphone आप लोगों के लिए best है जिन लोगों ने इस comparison वीडियो को पूरा देख लिया होगा वो तो समाझ गए होगे कि Moto का G71 5G कम price में भी Moto के G62 5G से काफी जादा आगे निकल जाता आप लोग भी Moto के G62 5G और Moto के G71 5G को लेकर confused थे तो आज के इस वीडियो से आप लोगों के सारे doubt क्लियर होगेंगों कि कम से कम price में आप लोगों को Moto के G71 5G को buy करना चाहिए अद्क्र आप में रादा एक टूरी